हेलो गाइस, जय हिंद, वंदे मातरम। ये कुछ आपकी इंस्ट्रक्शंस हैं जो कि बहुत क्लियरली आपका एडमिट कार्ड में लिखी गई हैं। बहुत सारे बच्चे उन इंस्ट्रक्शंस को नहीं पढ़ते हैं, तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। प्लीज़ इनको ध्यान में रखिएगा। इंस्ट्रक्शंस में जो सबसे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, बहुत क्लियरली लिखा गया है कि आपको ब्लैक बॉल पॉइंट पेन लेकर जाना है, तो ब्लैक पेन लेकर जाना है। अभी हाल ही में सीएपीएफ का पेपर हुआ, आ, पेपर के बाद बहुत सारे बच्चों का मैसेज आ रहा है कि जी हमने ब्लू पेन लेके गए थे, हमने ब्लू पेन से ओएमआर शीट जो है फिल कर दी, क्या हमारा जो है पेपर वन चेक होगा या नहीं। तो जब आपका बहुत क्लियरली जो है एडमिट कार्ड में लिखा गया है कि आपको ब्लैक बॉल पॉइंट पेन लेकर जाना है, तो आप ऐसी गलती क्यों कर रहे हैं? अपना ब्लैक पेन लेकर जाइए, दो से तीन ब्लैक पेन लेकर जाइए। ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल, किसी भी तरीके का कोई एनर्जी ड्रिंक या जूस अलाउड नहीं है। आपका पानी की बॉटल आप ले जा सकते हैं, वो भी ट्रांसपेरेंट बॉटल, ठीक है, होनी चाहिए। उसके अलावा बहुत क्लियरली ये मेंशन है कि आपका आधा घंटे पहले, थर्टी मिनट्स पहले जो है आपके गेट्स क्लोज हो जाएंगे। इसको लेकर भी एक स्टूडेंट का मैसेज आया था कि मैं बिल्कुल दो मिनट पहले पहुंचा, ठीक है जी, और गेट क्लोज हो गया, ठीक है, उन्होंने नहीं मेरी सुनी। तो आप ऐसी गलती ना करें। नौ बजे आपका पेपर स्टार्ट होने जा रहा है, तो आठ बजे, ठीक है, I would say उससे भी पहले जो है अपना एक घंटा पहले पहुंचे, आराम से जाकर वहां बैठे, पानी पिए, रिलैक्स करें, और जब आपका जो है एंट्रेंस शुरू हो जाएगा then आप अंदर जाइए examination hall में और कंफर्टेबली जो है पेपर को स्टार्ट कीजिए, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दो चीजें, ब्लैक बॉल पॉइंट पेन और अपना टाइमली जो है वहां पर एग्जाम में पहुंचना है। उसके बाद अगर आप देखेंगे हर पेपर में एक ही घंटे का गैप है और उसमें सेकंड सेशन में या थर्ड सेशन में रिस्पेक्टिवली अगर आप दे रहे हैं तो आपको आधे घंटे पहले जो है गेट क्लोज हो जाएगा। तो अगर टेक्निकली देखा जाए जब आपका पहला पेपर कंप्लीट होगा तो आपके पास हाफ एन आवर ही है, ठीक है। तो हाफ एन आवर में आपके पास कुछ ना कुछ जो है फ्रूट्स होने चाहिए या जो भी है हल्का फुल्का खाना होना चाहिए, ताकि आप उस आधे घंटे में उसको कंज्यूम कर सकें और फिर दोबारा से with in half an hour के अंदर अंदर जो है दोबारा से examination hall में चले जाएं। Uh, कोई भी वैल्यूएबल आइटम्स ना लेकर जाएं, बहुत क्लियरली यहाँ पर लिखा हुआ है। Avoid taking mobile phones if possible, क्योंकि उसका सेफ कीप जो है बहुत यहाँ पर कहीं पे भी सेंटर्स में एश्योर नहीं होता है, ये किसी की जिम्मेदारी नहीं है, वो आपकी जिम्मेदारी रहती है। तो इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखें। इसके अलावा आपको तीन फोटोग्राफ्स भी अपने साथ में लेकर जानी है जो कि आपने एडमिट कार्ड में मेंशन की हुई है, जो एडमिट कार्ड में आपकी फोटोग्राफ्स हैं। वैसे उसमें ये लिखा हुआ है कि अगर आपकी फोटोग्राफ्स क्लियर नहीं है तो आपको जो है तीन फोटोग्राफ्स लेकर जानी है, बट I would say कि What is the harm in taking the three photographs? आप लेके जाइए। इवन इफ आपको लगता है कि आपके फोटोग्राफ बिल्कुल क्लियर है आपके एडमिट कार्ड में, तो भी आप अपनी तीन फोटोग्राफ्स लेके जाइए, क्योंकि अगर आप लेके जाएंगे, अगर नहीं यूज होगा तो वो वापस आ जाएंगी, देयर इज नथिंग हार्म। और इसके अलावा आपके पास आपका वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए, मोस्ट प्रोबेबली आधार कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस, कुछ भी हो सकता है। बट उसमें ध्यान रखिएगा कि जो आपका नाम है, जो भी आपका एडमिट कार्ड में नाम है और जो आपका आइडेंटिटी प्रूफ में नाम है वो सेम होना चाहिए, ठीक है, वो अलग नहीं होना चाहिए। इन केस कुछ ऐसा अलग है तो उसके साथ आपके पास एक डॉक्यूमेंट्री प्रूफ होना चाहिए कि आपका नाम अलग क्यों है, ठीक है। उसके लिए जो भी आपने वैलिड डॉक्यूमेंट आपके पास है वो वहां पर आप प्रोड्यूस कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। आई होप आप इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से पढ़ के जाएं, क्योंकि एग्जाम की आप तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे हैं, बहुत जी जान लगा के कर रहे हैं, इंस्ट्रक्शंस नहीं पढ़ रहे हैं और उसकी वजह से आपको कोई वहां पर कह लीजिए इनकन्वीनियंस हो रहा है, makes no sense. Thank you so much. I hope this video serves a purpose. Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।